हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे kinetically labile and kinetically inert complexes के बारे में। देखिए, काइनेटिक्स की बात करें तो उसमें हम रेट ऑफ रिएक्शन की स्टडी करते हैं। अब कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में जो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती हैं उनकी रेट के बेसिस पर कॉम्प्लेक्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहले हो जाएँगे काइनेटिकली Labile complexes और दूसरे हो जाएँगे काइनेटिकली Inert complexes. इस क्लासिफिकेशन को सबसे पहले टॉबे ने 1952 में दिया था। अब डिस्कस करते हैं काइनेटिकली Labile complexes क्या होते हैं। तो देखिए, इसके लिए हम कॉम्प्लेक्स आयन की सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को कंसीडर करेंगे। अब देखिए, ये एक कॉम्प्लेक्स आयन है और इसमें चार लिगेंड प्रेजेंट है। अब ये लिगेंड अगर किसी दूसरे लिगेंड से रिप्लेस होते हैं तो उसको हम सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कहते हैं। अब इस सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की रेट क्या है, मींस ये लिगेंड यहाँ से इजीली रिप्लेस होता है या नहीं होता है, तो इसके बेसिस पर हम कॉम्प्लेक्स को Labile और इनर्ट कह सकते हैं। अब देखिए, अगर किसी भी कॉम्प्लेक्स स्पीसीज के कोऑर्डिनेशन स्फीयर में जो लिगेंड प्रेजेंट हैं वो किसी दूसरे लिगेंड से इजीली या क्विकली रिप्लेस हो जाते हैं तो उसको हम काइनेटिकली Labile complexes कहते हैं। मींस उनके रिप्लेस होने की रेट जो है वो फास्ट रहेगी। तो हम कह सकते हैं ऐसे कॉम्प्लेक्सेस जिसमें लिगेंड सब्स्टिट्यूशन फास्ट रेट से होता है उनको हम Labile complexes कहेंगे। अब देखिए, Labile कॉम्प्लेक्स के लिए रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन बहुत फास्ट होता है, इसलिए उसको इजीली मेजर नहीं कर सकते। तो इसके लिए हमें कुछ स्पेशल टेक्निक्स की जरूरत रहती है। अब बात करते हैं काइनेटिकली Inert complexes की। तो देखिए, किसी भी कॉम्प्लेक्स स्पीसीज के कोऑर्डिनेशन स्फीयर के एक या ज्यादा लिगेंड अगर किसी दूसरे लिगेंड से स्लोली रिप्लेस होते हैं तो उनको हम काइनेटिकली Inert complexes कहेंगे। यहाँ पर लिगेंड सब्स्टिट्यूशन की रेट स्लो रहेगी। अब देखिए, ऐसे कॉम्प्लेक्सेस जिसमें लिगेंड सब्स्टिट्यूशन स्लो रेट से होता है उनको हम Inert complexes कहते हैं। Inert complexes के लिए रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन को मेजर करना बहुत इजी होता है और इनके लिए हम कन्वेंशनल टेक्निक्स यूज कर सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पर Labile और Inert complexes की बात करें तो इनको हम रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के बेसिस पर क्लासिफाई करते हैं और रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन हमेशा हम काइनेटिकली फाइंड आउट करते हैं। तो इसलिए Labile और Inert complexes को हम काइनेटिकली Labile Complex और काइनेटिकली Inert complexes कहते हैं। अब डिस्कस करते हैं वीबीटी के बेसिस पर ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स को हम Labile और इनर्ट में कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं। तो देखिए वैलेंस बॉन्ड थ्योरी या वीबीटी की बात करें तो उसके अकॉर्डिंग दो तरह के ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स बनते हैं। एक तो हो जाएँगे आउटर ऑर्बिटल और एक हो जाएँगे इनर ऑर्बिटल। तो पहले हम डिस्कस करेंगे आउटर ऑर्बिटल ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के बारे में। तो देखिए इस तरह के कॉम्प्लेक्सेस में जो हाइब्रिडाइजेशन होता है वो हो जाएगा sp3d2 और वीबीटी के according outer orbital octahedral complexes हमेशा Labile नेचर के होते हैं। अब इसका कारण क्या होगा, तो देखिए sp3d2 में बनने वाला बॉन्ड हमेशा d2sp3 के कंपैरिजन में वीक होता है। तो वीक बॉन्ड बनेगा तो इनकमिंग लिगेंड क्या करेगा, उस लिगेंड को वहाँ से इजीली रिप्लेस कर देगा। मींस उसकी रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट रहेगी। तो इसलिए आउटर ऑर्बिटल ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस हमेशा Labile नेचर के होते हैं। अब देखिए ये हो जाएँगे इनके कुछ examples, M N plus two, F E plus two, F E plus three, C O plus two, N I plus two, C U plus two और सी आर प्लस टू। तो इन मेटल आयन के कॉम्प्लेक्स में लिगेंड का एक्सचेंज रैपिडली हो जाता है, तो इसलिए इनको हम Labile कहते हैं। अब बात करते हैं इनर ऑर्बिटल ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की। तो देखिए इस तरह के कॉम्प्लेक्सेस में D2sp3 hybridisation होता है। अब अगर ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की बात करें तो उसमें डी ऑर्बिटल में दो सेट होते हैं, एक तो होता है ईजी सेट और दूसरा होता है T2G set. EG set में दो ऑर्बिटल्स आते हैं और T2G set में तीन ऑर्बिटल्स आते हैं। अब देखिए अगर हम D2sp3 की बात करें तो इसके लिए ईजी सेट वाले जो दो ऑर्बिटल्स हैं वो हमेशा कंप्लीटली फिल्ड होते हैं, और अगर T2G set की बात करें तो उसके तीन ऑर्बिटल्स या तो वैकेंट हो सकते हैं या उनमें मेटल एटम के इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं। तो ईजी तो यहाँ कंप्लीटली फिल्ड होता है, तो हम इनर्ट और Labile Complex को T2G orbitals के बेसिस पर समझेंगे। अब टॉबे ने क्या बताया, अगर T2G set के 3D orbitals में 3d0, 3d1 या थ्री डी टू कॉन्फ़िगरेशन होता है तो उस केस में कॉम्प्लेक्स Labile रहेगा। अगर टी टू जी सेट के थ्री डी ऑर्बिटल्स में three D three, three D four, three D five या थ्री डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन होता है तो उस केस में कॉम्प्लेक्स इनर्ट रहेगा। अब देखिए इसका रीजन क्या होता है। अगर हम three D zero, three D one या थ्री डी टू की बात करें तो उस केस में इस सेट के पास वैकेंट ऑर्बिटल्स होते हैं। अगर यहाँ पर वन होता है तो दो ऑर्बिटल वैकेंट होते हैं, अगर दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो एक वैकेंट रहता है। तो इसलिए इनकमिंग लिगेंड से metal atom easily electron pair accept कर सकता है, इसलिए वो Labile रहेगा। अब देखिए अगर थ्री डी थ्री होता है तो उस केस में तीनों ऑर्बिटल्स में एक एक इलेक्ट्रॉन आएंगे तो इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल नहीं होते हैं। थ्री डी फोर के केस में, थ्री डी फाइव या थ्री डी सिक्स के केस में भी वैकेंट ऑर्बिटल्स नहीं होते हैं, तो ये दूसरे लिगेंड से इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट नहीं कर सकते, इसलिए इनको हम इनर्ट कहते हैं। ये हो जाएंगे कुछ मेटल आयंस जो कि Labile Complex आयन बनाते हैं, और ये हो जाएंगे कुछ मेटल आयंस जो कि Inert Complex आयन बनाते हैं। अब देखिए मेटल आयन के टी टू जी और ई जी के कॉन्फ़िगरेशन के बेसिस पर हम ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस को Labile और इनर्ट में कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर टॉबे ने दो कंडीशन बताई है। पहली कंडीशन ऐसी है जिसमें ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के मेटल आयन के पास ईजी पूरी तरह से वैकेंट होता है, तो वो Labile भी हो सकता है और इनर्ट भी हो सकता है। तो देखिए ये कुछ कॉन्फ़िगरेशन हो जाएंगे ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के जो कि Labile नेचर शो करते हैं, और ये हो जाएंगे कुछ ऐसे कॉन्फ़िगरेशन जो कि इनर्ट नेचर शो करते हैं। यहाँ पर एल एस का मतलब है लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। अब देखिए ऐसे ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की बात करते हैं जिसमें मेटल आयन के ईजी ऑर्बिटल में एक या उससे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, तो उस केस में generally octahedral complexes Labile nature ही शो करते हैं। ये हो जाएंगे इनके कुछ कॉन्फ़िगरेशन जो कि Labile नेचर शो करते हैं। यहाँ पर H S high spin complex को रिप्रेजेंट करता है। ये हो जाएंगे कुछ Labile Complex और Inert Complex के एग्जाम्पल, और ये हो जाएगा डी का कॉन्फ़िगरेशन और ये टी टू जी और ई जी का कॉन्फ़िगरेशन। यहाँ पर एच एस हाई स्पिन और एल एस लो स्पिन को शो कर रहा है, और ये हो जाएंगे इनके सारे कॉम्प्लेक्स आयन के एग्जाम्पल्स। अब देखिए जैसा कि हमने डिस्कस किया है टी टू जी और ई जी के कॉन्फ़िगरेशन के बेसिस पर हम कॉम्प्लेक्स आयन को Labile और इनर्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं। तो इनके लिए Labile नेचर और इनर्ट नेचर के लिए क्या रीजन होंगे।
तो देखिए, अब हम क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के बेसिस पर ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की लेबाइलिटी और इनर्टनेस को एक्सप्लेन करेंगे। तो इसके लिए एक टर्म पढ़ेंगे पहले, जिसको हम कहते हैं क्रिस्टल फील्ड एक्टिवेशन एनर्जी या सी एफ ए ई। तो देखिए, जब सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है तो रिएक्टेंट और इंटरमीडिएट की क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी या सी एफ एस ई में जो चेंजेस आते हैं उसको ही हम सी एफ ए ई या क्रिस्टल फील्ड एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। देखिए, अगर हम सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की बात करें तो ये हो जाएंगे रिएक्टेंट, फिर क्या बनेगा इंटरमीडिएट, और इंटरमीडिएट फिर प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। तो रिएक्टेंट की सी एफ एस ई और इंटरमीडिएट की सी एफ एस ई में जो चेंजेस आते हैं उनको ही हम क्रिस्टल फील्ड एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। अब देखिए, जनरल ट्रेंड की बात करें तो रिएक्टेंट से इंटरमीडिएट की एनर्जी इस तरह से चेंज होती है। ये रिएक्टेंट हो जाएगा, ये इंटरमीडिएट और ये हो जाएगा प्रोडक्ट। अब देखिए सी एफ ए ई को कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर हम इंटरमीडिएट की क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी में से रिएक्टेंट की क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी को माइनस कर देंगे। तो ये हो जाएगा C F S E of intermediate minus C F S E of reacting complex. अब देखिए, अगर हम सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की मैकेनिज्म की बात करें तो ऑक्टाहेड्रल में लिगेंड सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दो तरह से कंप्लीट होती है। पहली हो जाएगी एस एन वन मैकेनिज्म और दूसरी हो जाएगी एस एन टू मैकेनिज्म। अब इन दोनों मैकेनिज्म के बेसिस पर हम ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए लेबाइलिटी और इनर्टनेस को एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कॉम्प्लेक्स आयन के लिए सी एफ ए ई की कैलकुलेशन करेंगे, जिसमें हम डी के सारे कॉन्फ़िगरेशन लेंगे, मींस डी जीरो से लेकर डी टेन तक। अब देखिए, यहाँ पर हम ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की लेबाइलिटी और इनर्टनेस को सी एफ ए ई के बेसिस पर समझ सकते हैं। अब देखिए, किसी भी कॉम्प्लेक्स आयन के लिए सी एफ ए ई की वैल्यू अगर नेगेटिव आती है या जीरो आती है तो उस केस में वो कॉम्प्लेक्स Labile रहेगा, मींस उसकी रिएक्शन फास्ट होगी। तो देखिए, अगर हम रिएक्टेंट और इंटरमीडिएट की एनर्जी को देखें तो जनरली इंटरमीडिएट की एनर्जी ज़्यादा होती है, तो रिएक्टेंट को इंटरमीडिएट तक पहुंचने के लिए ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी की ज़रूरत होती है। लेकिन अगर ये एनर्जी नेगेटिव होती है, मींस इंटरमीडिएट की एनर्जी रिएक्टेंट से कम होगी तो रिएक्टेंट इंटरमीडिएट में इजीली कन्वर्ट हो सकता है, या अगर ये एनर्जी जीरो होती है तो उस केस में भी रिएक्टेंट इजीली इंटरमीडिएट में कन्वर्ट हो सकता है। तो हम कह सकते हैं इस केस में रिएक्शन फास्ट होगी। अब अगर सी एफ ए ई की वैल्यू पॉजिटिव होती है तो उस केस में कॉम्प्लेक्स इनर्ट रहेगा, मीन्स उसकी जो रिएक्शन है वो स्लो होगी। तो यहाँ पर देखिए ये रिएक्टेंट की एनर्जी है और इंटरमीडिएट की एनर्जी रिएक्टेंट से ज़्यादा होगी, तो इसको इंटरमीडिएट में कन्वर्ट होने के लिए ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, तो उस केस में इसकी रिएक्शन स्लो होगी और हम कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स इनर्ट नेचर का होगा। अब देखिए हम डिस्कस करते हैं एस एन वन और एस एन टू मैकेनिज्म के बारे में। तो देखिए एस एन वन मैकेनिज्म में जब ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स इंटरमीडिएट में कन्वर्ट होता है तो उसके लिए कोऑर्डिनेशन नंबर चेंज हो जाता है और उसकी जियोमेट्री हो जाएगी स्क्वायर पिरामिडल। तो हम सी एफ ए ई की कैलकुलेशन कैसे करेंगे? C F S E of square pyramidal जो कि इंटरमीडिएट है minus C F S E of octahedral जो कि रिएक्टेंट है। ये हो जाएंगे सी एफ ए ई वैल्यू के साइन और उसके बेसिस पर हम लेबाइलिटी और इनर्टनेस को डिसाइड करेंगे। देखिए अगर हम डी जीरो की बात करें तो इसके लिए सी एफ ए ई का साइन क्या आता है? जीरो। तो इसका मीनिंग ये क्या रहेगा? फास्ट टू रिएक्ट या Labile रहेगा। इसी तरह से डी जीरो से लेकर डी टेन तक हम लेबाइलिटी और इनर्टनेस को सी एफ ए ई की वैल्यू के बेसिस पर डिसाइड कर सकते हैं। अब बात करते हैं एस एन टू मैकेनिज्म की। तो देखिए इस मैकेनिज्म में जो इंटरमीडिएट बनता है वो होगा पेंटागोनल बाइपिरामिडल। तो इसके लिए सी एफ ए ई की कैलकुलेशन हो जाएगी C F S E of pentagonal bipyramidal, ये इंटरमीडिएट हो जाएगा minus C F S E of octahedral जो कि रिएक्टेंट है। तो इनके लिए भी हम डी जीरो से लेकर डी टेन तक लेबाइलिटी और इनर्टनेस को सी एफ ए ई की वैल्यू के बेसिस पर डिसाइड कर सकते हैं। ये हो जाएगी सी एफ ए ई की वैल्यू और ये हो जाएगी इसकी रिएक्शन। फास्ट रिएक्शन होती है या स्लो रिएक्शन। फास्ट रिएक्शन होगी तो Labile नेचर का होगा, स्लो रिएक्शन होगी तो इनर्ट नेचर का होगा। तो ये हो गया Labile और Inert Complex आयन के बारे में।